तो कैसे हैं आप लोग? इस video में बात करेंगे S Jaishankar external affairs minister जो हैं वो Russia के दौरे पे हैं और वहाँ पे वो Russia के foreign affairs minister से मिलते हैं। India-Russia के क्या रिलेशंस हैं, किस तरीके से अपना रिलेशन काम कर रहा है अभी, क्या प्रोग्रेस है, किन किन मसलों पे बात हुई, वो पूरा का पूरा Current Affairs update यहाँ पे discuss करने वाले हैं कि किस तरीके से India-Russia के रिलेशंस में बदलाव आया है with respect to Indo Pacific policy, nuclear domain, space, energy, defence etcetera. सारे मसलों पे बात करने वाले हैं इस पर्टिकुलर video में, presented by Mudit Gupta. Unacademy में सब्सक्राइब करने के लिए you have to use the referral code MUDITGUPTA ten percent discount के लिए। Unacademy में बहुत ही जबरदस्त ऑफर चल रहा है सिर्फ एक हफ्ते के लिए कि अगर आप GS और, अ, optional का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको 45% डिस्काउंट मिलेगा, उसमें आपको 10% मिलेगा मेरा referral code डालने से। तो 45% डिस्काउंट सिर्फ एक हफ्ते के लिए वैलिड है, 8 से 14 जुलाई तक। फटाफट सब्सक्राइब कर लो। इसके अलावा संडे को अपना कॉम्बैट तो होना ही है, मतलब कि 11 को सुबह, अ, 11 बजे अपना कॉम्बैट तो हो गई, वो तो आपको अटेम्प्ट करना ही है। इसके अलावा Unacademy का एक प्रॉमिस वीक चल रहा है टिल फोर्टीन ऑफ जुलाई की। अगर आप 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो और बाई चांस आपका सिलेक्शन नहीं होता तो आपको 1 साल का सब्सक्रिप्शन फ्री दिया जाएगा। ये Unacademy का प्रॉमिस वीक चल रहा है, हमने ये वीक लॉन्च करा है और यहाँ पे थोड़ी सी टर्म्स एंड कंडीशन है, जो जब आप सब्सक्राइब करोगे उस टाइम पे आपको ये टर्म्स एंड कंडीशन मिल जाएंगी। इसी के साथ हमारे नए बैचेस शुरू हो रहे हैं अ, 14 जुलाई से। 2021 के लिए रिवीजन बैच, 1 साल का 22 का बैच, 2 साल का 23 का बैच, इंग्लिश हिंदी बाइलिंगुअल में कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव बैचेस, जहां पे 100% सिलेबस की, अ, कवर किया जाएगा प्री मेंस और इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहां पे मैं भी पॉलिटी का बैच लॉन्च करने वाला हूं, अ, 2022 के बैचेस में, तो do enrol for Unacademy Plus using my referral code. इसी के साथ हमारे नोट्स हिंदी इंग्लिश में अवेलेबल हैं, उनको आप सब्सक्रिप्शन के साथ, अ, एक साल से ज्यादा के सब्सक्रिप्शन के साथ एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलेंगे। Let's crack it. तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो एस Jaishankar का विजिट था Russia में, उनमें किन किन मसलों पर बात होती है। सबसे पहले एस Jaishankar ने बोला कि Russia के साथ जो हमारा रिलेशन है that is a special and a privileged partnership. देखिए ये जो अलग-अलग कीवर्ड यूज होते हैं जॉइंट स्टेटमेंट्स में, ये काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। ये हमारे को दिखाता है कि Russia हमारा कितना क्लोज फ्रेंड है और कितना ट्रेडिशनल फ्रेंड है। मतलब कि जब हमारे साथ कोई नहीं था तब Russia हमारे साथ था and it is our traditional friend. मतलब कि ये जो बड़े-बड़े ऐसे टाइटल्स होते हैं जो रिलेशन को दिए जाते हैं, they show the significance that we attach to a country, that India and Russia have special and privileged partnership. S Jaishankar ने Russia को यहां पे thank you बोला। किस वजह से? जब हमारे यहां second wave of corona virus चल रहा था, बहुत ही मैसिव तरीके से हमारे यहां कोरोना वायरस फैल गया था, उस टाइम पर Russia ने हमारे को 4 कंसाइनमेंट्स भेजे, पीपीई किट्स के, वेंटिलेटर्स वगैरह के और अलग-अलग इक्विपमेंट्स के। साथ के साथ कोरोना के डोमेन में इंडिया और Russia स्पुतनिक 5 वैक्सीन को को डेवलप कर रहे हैं। हमारे यहां की जो कंपनी है डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी, वो Russia के साथ कोलैबोरेट करके स्पुतनिक 5 को डिस्ट्रीब्यूट कर रही है। कहने का मतलब है वैक्सीन के डोमेन में भी India and Russia are collaborating. तो this is known as Covid diplomacy. आप यहां पे मेंस में या इंटरव्यू में या एसे में जब भी इस बारे में लिखेंगे, you will use the keyword Covid diplomacy, Covid diplomacy. इसके अलावा एस Jaishankar ने बोला कि इंडिया और Russia का शेयर्ड विजन है। कैसा? ग्लोबल पीस का, हम दोनों को ही आतंकवाद नहीं चाहिए, हम दोनों को ही वायलेंस नहीं चाहिए, सिक्योरिटी एंड स्टेबिलिटी। हम बिलीव करते हैं कि दुनिया में मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर होना चाहिए। देखिए, ये जो मैंने पिंक कलर में हाईलाइट कर रखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड है जो एस Jaishankar ने यूज करा, मल्टीपोलर ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर। इसका मतलब है इंडिया ने रशिया को सिग्नल दिया कि हम यूनाइटेड स्टेट्स को सपोर्ट नहीं करते कि वो दुनिया की इकलौती पावर बनी रहे, हम चाइना को सपोर्ट नहीं करते कि वो दुनिया की इकलौती ग्लोबल पावर बने। हम बिलीव करते हैं कि दुनिया में अलग-अलग पावर सेंटर होने चाहिए, छोटे-छोटे पावर सेंटर्स होने चाहिए और सब देशों के पास आवाज होनी चाहिए। रशिया ने इस बात पे अग्री करा और उन्होंने भी बोला कि हम मल्टीपोलर ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर में बिलीव करते हैं। इसका मतलब यह है कि रशिया ने इंडिया को सिग्नल दिया कि चाहे हम चाइना के बहुत अच्छे दोस्त हैं, लेकिन हम चाइना की ग्लोबल सुप्रीमेसी कभी सपोर्ट नहीं करेंगे। कहने का मतलब है यहां पे इंडिया ने यूएस के कॉन्टेक्स्ट में बोला और रशिया ने चाइना के कॉन्टेक्स्ट में बोला कि हम यूएस और चाइना की ग्लोबल सुप्रीमेसी बर्दाश्त नहीं करेंगे, किसी भी एक कंट्री की सुप्रीमेसी बर्दाश्त नहीं करेंगे और हम ऐसा सिस्टम चाहते हैं जहां पे कई सारे देशों के पास पावर हो, कई सारे देश अपनी आवाज आगे रख सकें और कोई भी एक देश पूरी दुनिया पर राज ना करे। We do not, we do not, we do not believe in a unipolar world. हम यूनिपोलर वर्ल्ड में बिलीव नहीं करते, हम मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर में बिलीव करते हैं। इसका मतलब यह है कि इंडिया जो है वो यूएस के साथ भी काम करेगा और रशिया के साथ भी काम करेगा। रशिया का कहने का यह मतलब है कि वो चाइना के साथ भी काम करेगा और वो इंडिया के साथ भी काम करेगा। इसको अगर मैं और सिंप्लीफाइड भाषा में आपको बताऊं, इसका मतलब यह है कि इंडिया जो है वो यूएस को ऐसे कभी सपोर्ट नहीं करेगा कि वो इकलौती पावर बने। इसका कहने का मतलब यह है कि रशिया जो है वो चाइना को इस प्रकार से कभी भी सपोर्ट नहीं करेगा कि चाइना दुनिया की इकलौती ग्लोबल पावर बने, क्योंकि हम यूनिपोलर वर्ल्ड ऑर्डर के कॉन्सेप्ट में बिलीव ही नहीं करते। We believe in the concept of multipolar world order. हमारे external affairs minister S Jaishankar ने बोला कि इंडिया और रशिया के बीच कोलैबोरेशन प्रमोट करने के लिए हम two plus two dialogue launch करेंगे। हमने पूछा है टू प्लस टू डायलॉग क्या होता है, तो एस Jaishankar ने बताया कि जब दो कंट्रीज के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर साथ में मिलते हैं उसको बोलते हैं टू प्लस टू डायलॉग। और ये जो टू प्लस टू डायलॉग होता है, this shows the importance that we are giving to a country. आज की तारीख में ये जो हमारा टू प्लस टू डायलॉग है ये यूजुअली जापान और यूएस के साथ होता है। आपको पता है कि यूएस और जापान हमारे कितने क्लोज दोस्त हैं। वही लेवल ऑफ क्लोजनेस रशिया के साथ मेंटेन करने के लिए एस Jaishankar ने बोला कि हम रशिया के साथ भी टू प्लस टू डायलॉग 2021 में ही शुरू करेंगे, जैसे ही कोरोना का खतरा थोड़ा सा कम हो जाता है। इसके साथ एस Jaishankar ने बोला कि Russia के साथ हमारे जो सबसे ज्यादा मेजर एरियाज ऑफ कोऑपरेशन है वो है nuclear, space, defence and energy. अगर हम न्यूक्लियर डोमेन की बात करते हैं तो हमारा तमिलनाडु में जो कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट है वो चालू है और उसमें जो यूनिट फाइव है that is under construction. Russia ने यह बोला कि हम इंडिया की न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट्स में हेल्प करेंगे, सिविलियन न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट्स में हेल्प करेंगे और Russia की वजह से यह कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट बन रहा है। इसके चार यूनिट्स ऑलरेडी बन चुके हैं और Russia ने पांचवें और छठे यूनिट पे काम शुरू कर दिया है। मतलब कि Russia हमारा न्यूक्लियर डोमेन में काफी रिलायबल पार्टनर निकल के आता है। इसके अलावा अगर आप मैप देखें तो Russia का ये वाला जो एरिया है, इस एरिया को बोलते हैं फार ईस्ट रीजन। इस एरिया को बोलते हैं फार ईस्ट रीजन। बेसिकली ये है Siberian region, far east Siberian region. इस एरिया में काफी ज्यादा फॉसिल फ्यूल्स मिलते हैं, इस एरिया में काफी ज्यादा ऑयल और नेचुरल गैस मिलता है। इंडिया ने इस एरिया में इन्वेस्टमेंट करने की बात करी है और यह बोला है कि हम Russia के फार ईस्ट एरिया में ऑयल और गैस के सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। तो देखो, एक एरिया ऑफ कोऑपरेशन हो गया न्यूक्लियर डोमेन, दूसरा एरिया ऑफ कोऑपरेशन हो गया ऑयल एंड नेचुरल गैस। तीसरी बात, Russia इंडिया की हेल्प कर रहा है to become self sufficient in the defence domain. Russia जो है इंडिया की हेल्प कर रहा है to become self sufficient in the defence domain. Doctor S Jaishankar ने बोला कि इंडिया और Russia का जो डिफेंस रिलेशन है that is based upon co development of defence equipments and technology transfer. कहने का मतलब है पहले का दौर ऐसा था जब हम Russia से सिर्फ और सिर्फ बना बनाया सामान इंपोर्ट कर लेते थे, बना बनाया सामान खरीद लेते थे। डॉक्टर एस Jaishankar ने बोला कि वो वाला दौर अब खत्म हो चुका है और हम Russia से बना बनाया सामान इंपोर्ट नहीं करते। रादर अब हमारा फोकस होता है कि Russia हमारे को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करे और हम Russia के साथ मिलके इंडिया में ही डेवलपमेंट करें डिफेंस इक्विपमेंट का। कहने का मतलब है Russia यह समझता है कि इंडिया जो है वो सेल्फ रिलायंट, सेल्फ सफिशिएंट बनना चाहता है डिफेंस के डोमेन में और इसीलिए Russia हमारे को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करता है और make in India in the defence sector में हमारी मदद करता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Russia जो है वो इंडिया की सेंसिटिविटीज और इंडिया के कंसर्न्स को समझता है। इसके अलावा इंडिया और Russia के बीच में दो कनेक्टिविटी के मेजर प्रोजेक्ट्स चालू हैं। इंडिया और Russia के बीच में कनेक्टिविटी के दो मेजर प्रोजेक्ट चालू हैं, एक है international north south transport corridor और एक है Vladivostok Chennai eastern maritime corridor. कहने का मतलब यह है कि यहाँ से ईरान, ईरान से कैस्पियन सी, कैस्पियन सी से अजरबैजान, अजरबैजान से रशिया, हम रशिया के साथ एक ये वाला रूट डेवलप कर रहे हैं, इंडिया, इंडिया से ईरान, ईरान से कैस्पियन सी, कैस्पियन सी से अजरबैजान, अजरबैजान से रशिया। इसे बोलते हैं international north south transport corridor. ये हम डेवलप कर रहे हैं रशिया से कनेक्टिविटी प्रमोट करने के लिए। और इधर चेन्नई से व्लादिवोस्टॉक तक, लाइक दिस, यहां पे है व्लादिवोस्टॉक और इधर है अपना चेन्नई। तो चेन्नई से व्लादिवोस्टॉक तक ईस्टर्न मैरीटाइम कॉरिडोर डेवलप कर रहे हैं। एस Jaishankar ने बोला कि रशिया के साथ कनेक्टिविटी प्रमोट करने के लिए दोनों साइड से, ईस्ट कोस्ट से भी और वेस्ट कोस्ट से भी हम प्रतिबद्ध हैं, वी आर कमिटेड, और इन दोनों प्रोजेक्ट्स को हम जल्दी से जल्दी पूरा करेंगे। यहां पे आपको एक बात समझनी है कि इंडिया और रशिया के बीच में जो international north south transport corridor है, ये 2002-2003 अटल बिहारी वाजपेयी के जमाने से पेंडिंग पड़ा हुआ है और इसको ऑलमोस्ट 20 साल हो गए हैं, ये प्रोजेक्ट पूरा नहीं हो रहा है। इसके अलावा ये Chennai Vladivostok eastern maritime corridor है, इस पे भी काम काफी स्लो चल रहा है और इंडिया को इन दोनों प्रोजेक्ट्स को जल्दी से जल्दी खत्म कर लेना चाहिए। इसके अलावा एस Jaishankar ने यह बोला कि इंडिया और रशिया जो हैं वो अलग-अलग मल्टीलेटरल फोरम्स पे कोलैबोरेट करते हैं और वो कोलैबोरेशन चालू रहेगा, particularly BRICS, Russia India China forum, Shanghai cooperation organisation, G twenty and UNSC. आपको पता है कि इंडिया जो है इस टाइम पे नॉन परमानेंट मेंबर है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का और रशिया जो है it is a permanent member of the security council. तो एस Jaishankar ने बोला कि सिक्योरिटी काउंसिल में दोनों ही देश मिलकर आतंकवाद, इंसर्जेंसी, एक्सट्रीमिज्म और सेपरेटिज्म के अगेंस्ट कोलैबोरेट कर रहे हैं। इसके अलावा इंडिया और रशिया ने बोला कि अफगानिस्तान में शांति बहाली हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर अफगानिस्तान स्टेबल नहीं हुआ तो हमारा पूरा रीजन अनस्टेबल रहेगा। अगर हम रीजनल स्टेबिलिटी चाहते हैं तो अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी आना बहुत जरूरी है। India and Russia both of them are committed to independent, sovereign, democratic and peaceful Afghanistan. इन्होंने बोला कि अफगानिस्तान में किसी भी प्रकार का वायलेंस नहीं होना चाहिए और वहां पे जितने भी आतंकी संगठन हैं वो खत्म होने चाहिए। साथ के साथ एक इनडायरेक्ट रेफरेंस ये दिया गया कि पाकिस्तान जो अलग-अलग टेरर ग्रुप्स को इंक्लूडिंग तालिबान और अलकायदा को अफगानिस्तान में सपोर्ट करता है, उसे ये आतंकवाद को स्पॉन्सर करना छोड़ देना चाहिए। इसके अलावा इंडिया और रशिया ने बात करी कि हम ईरान, लीबिया और सीरिया में पीस और स्टेबिलिटी चाहते हैं। ईरान, लीबिया और सीरिया में काफी टाइम से टेंशन चालू हैं। कहने का मतलब है सीरिया में सिविल वॉर चल रहा है आईसिस का, इसके अलावा लीबिया में सिविल वॉर चालू है। यमन की बात नहीं हुई, दैट इज सरप्राइजिंग। यहां पे यमन के बारे में कोई रेफरेंस नहीं था, बल्कि वो होना चाहिए था, लेकिन इंडिया ने और रशिया ने यमन के बारे में इधर कोई रेफरेंस नहीं दिया। हाँ, ये बोला गया कि ईरान के जो क्राइसिस हैं वो जल्दी से जल्दी सेटल होने चाहिए और जो यूएस ने ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगाए हुए हैं उनका जल्दी से जल्दी रेजोल्यूशन होना चाहिए। मतलब कि ग्लोबल सिक्योरिटी की बात करते हुए अफगानिस्तान, सीरिया, लीबिया और ईरान की बात हुई और यह बोला गया कि इन चार कंट्रीज में सैंक्शंस और जो पूरा वायलेंस का दौर है वो खत्म होना चाहिए। आखिरी में डॉक्टर एस Jaishankar ने बोला कि हमारा जो इंडो पैसिफिक एरिया है, हमारा जो इंडो पैसिफिक एरिया है जहां पे हम क्वाड के साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं for free and open Indo Pacific, for freedom of navigation and overflight, हम चाहेंगे कि Russia भी हमारे साथ यहां पे कोलैबोरेट करे। हम चाहते हैं कि Russia जो है वो हमारे साथ इंडो पैसिफिक में एक मेजर पार्टनर बने और free and open Indo Pacific ensure करने में हमारी मदद करे। कहने का मतलब है इंडिया ने Russia को यह सिग्नल दिया कि अगर हम इंडो पैसिफिक में यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ क्वाड के अंडर कोलैबोरेट कर रहे हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि हम Russia के साथ कोलैबोरेट नहीं कर सकते। एस Jaishankar ने क्लियर कट वहां पे बोला कि इंडिया अगर यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ कोलैबोरेट कर रहा है, इसका मतलब यह नहीं है कि हम Russia के साथ कोलैबोरेट नहीं करेंगे, हम Russia के साथ भी कोलैबोरेट करेंगे। हम चाहेंगे कि Russia आगे आए और इंडो पैसिफिक एरिया में हमारे साथ कोलैबोरेशन करे to ensure freedom of navigation and overflight. अगर Russia और इंडिया चाहते हैं कि उन्हें मल्टीपोलर वर्ल्ड बनाना है तो इंडो पैसिफिक में कोलैबोरेट करना बहुत जरूरी है। साथ के साथ इंडिया और Russia ने बोला कि हम आसियान के साथ कोलैबोरेट करेंगे और आसियान सेंट्रलिटी को इंडो पैसिफिक एरिया में मेंटेन रखेंगे। यह था पूरा का पूरा एस Jaishankar का विजिट और उन्होंने जॉइंट स्टेटमेंट में क्या-क्या बातें बोली, पूरा समराइज कर दिया है प्री मेंस इंटरव्यू और एसे के पर्सपेक्टिव से। Unacademy सब्सक्राइब करने के लिए use the referral code MUDITGUPTA ten percent discount के लिए Telegram चैनल नीचे दिया उसे ज्वाइन कर लीजिए। Unacademy पे सिर्फ एक हफ्ते के लिए 45% का डिस्काउंट चालू है on GS and optional subscription. 11 तारीख को सुबह 11 बजे कॉम्बैट होने वाला है। इसके अलावा एक हफ्ते का प्रॉमिस वीक चल रहा है जहां पे 2 साल का सब्सक्रिप्शन लोगे तो एक साल का सब्सक्रिप्शन आपको फ्री मिलेगा। Right, this is it from this lecture. Thank you very much.